Welcome guys GK MCQs MK channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सब्सक्राइब कीजिए GK MCQs MK channel को और पाए रोजाना multiple choice question. So guys आप सभी के लिए खुशखबरी है, क्योंकि आपका जो डिमांड थी सर हमको रोजाना फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी के क्वेश्चन चाहिए, राइट? यही डिमांड थी ना, रोजाना एक एक वीडियो सभी के चाहिए, तो आपकी डिमांड पूरी हो चुकी है फाइनली। फिजिक्स की जो तैयारी है हमने स्टार्ट कर दी है SCIENCE MKS channel पे। कौन से चैनल पर? SCIENCE MKS. लिंक नीचे दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, जाके फॉलो कर लेना अगर नहीं किया है तो। केमिस्ट्री की बात रही तो इसको इसी चैनल पर जो अभी आप देख रहे हो, ठीक है। रही बात बायोलॉजी की तो JK LOAN JOB CHANNEL पर। आप बताओ कहाँ कमी रह गई, फिर भी कोई कमी है तो बता देना। SCIENCE MKS CHANNEL और JK LOAN JOB CHANNEL जानते हो ना, नहीं जानते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप सीधे वहाँ पर पहुँच जाओगे, राइट। तो चलिए शुरू करते हैं। यही खुशखबरी थी, बहुत अच्छी है, ठीक है। समसंरचनात्मक स्पीसीज वे होती है जिनका आकार और संक्रमण, क्योंकि आज हम डिस्कस करने वाले हैं रासायनिक आबंध और आणविक संरचना, इसके ऊपर हमारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेंगे आज के इस वीडियो में, ठीक है। क्योंकि आणविक संरचना से भी क्वेश्चन बनते हैं और आबंध से भी। समसंरचनात्मक स्पीसीज वो होती है जिनका आकार और संक्रमण समान होता है। निम्नलिखित युगलों में से संरचनात्मक युग्म की पहचान आपको करनी है। N F three, V F three, V F four, N H four, B S L three, B R C L three, N H three, N O three minus. बताइए, पहले तो आपको बताना, उसके बाद हम इसका राइट ऑप्शन बताएंगे जी। सिंपल, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका option second, V F four, N H four, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अणु में ध्रुवणता अर्थात द्विध्रुव आघूर्ण प्राथमिक रूप से अवयवी परमाणु की विद्युत ऋणात्मकता और अणु की आकृति पर निर्भर करता है। निम्नलिखित में से किसका द्विध्रुव आघूर्ण उच्चतम है? C O two, H I, H two, S O two. Choose कर लिया। देखो चूज किया करो कोई भी ऑप्शन, ताकि आपका मेंटल की जो ये एबिलिटी है ना ये बढ़ती रहे, आपकी जो भी गलत फैमिली है यह निकल जाए सारी, और entrance exam है तो आप अच्छा स्कोर कर सको, ये हमारा टारगेट है। जितना हो सके हमारी वीडियो देख देख के सीखो, टिक लगाना सीखो, बस हम तो यही कहते हैं। कमज़ोर से कमज़ोर बच्चा होगा ना उसका भी अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी ना, तो वो भी अच्छे खासे नंबर ला सकता है। और आप तो इंटेलिजेंट हो, तो आपके तो टॉप हंड्रेड में नाम आना चाहिए। लगा दिया टिक, राइट ऑप्शन हो जाएगा H two O, option third. अगला क्वेश्चन, N O two plus, N O three minus और एन एच फोर प्लस में नाइट्रोजन के कक्षकों के संभावित संक्रमण क्रमशः है S P, S P three, S P two, S P, S P two, S P three, S P two. देखो गाइज ऑप्शन आपके सामने, ये जो संक्रमण है नहीं, यहाँ संकरण है यानी कि हाइब्रिडेशन से क्वेश्चन तो हंड्रेड परसेंट आता है। संकरण निकालना जिसको नहीं आता है तो सीख लेना, अगर कोई नहीं सिखाए तो हमसे कांटेक्ट करना सीधा कमेंट के थ्रू, क्योंकि छोटा मोटा टॉपिक नहीं है, बहुत बढ़िया टॉपिक है संकरण। इलेवेंथ में अगर जिसने पढ़ लिया तो ले गए मजे हो तो। और आपने, आप में से बहुत सारे इलेवेंथ तो मजे मजे में निकाले होगी हाँ कि बोर्ड तो नहीं है, ऐसे पढ़ लेते हो जाएंगे पास। बट अब दुख आ रहा होगा कि शायद पढ़ लेते इलेवेंथ। अभी भी टाइम है, प्रैक्टिस क्वेश्चन कर लो, थोड़ा सा देख लो, अभी ज़्यादा देर नहीं हुई है, ठीक है। सो गाइस इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा एस पी, एस पी टू और एस पी थ्री, ऑप्शन सेकेंड। इस प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं आपके एंट्रेंस एग्जाम में, लेवल देख लो आप खुद। अगला क्वेश्चन, हमारे टाइम पे तो है ना गाइज हकीकत बताए ना तो हमको पता था कि लेवल क्या रहता है, खुद सिलेबस हमको पता नहीं था, हमने तो बस फॉर्म भर दिया, देने चले गए थे। हाँ, हमने घर पे सेल्फ स्टडी ज़रूर की थी, घर पे पढ़ाई ज़रूर की थी अपने हिसाब से, और वो कैसे की थी, जिस प्रकार हम आपको पढ़ा रहे हैं ना इसी प्रकार से की थी, यानी कि हमने खुद मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बनाए थे किताबों से और अच्छा स्कोर गेन किया। यानी कि आप जो अपने आप से सीखते हो ना वो ज़िंदगी में कभी भूलते नहीं हो, ठीक है। अगला क्वेश्चन, बहुत से यौगिकों जैसे कि H two O, H F और एन एच थ्री में हाइड्रोजन आबंध बनते हैं। ऐसे यौगिकों का क्वथनांक मुख्य रूप से हाइड्रोजन आबंध की प्रबलता एवं हाइड्रोजन आबंधों की संख्या पर निर्भर करता है। उपयुक्त यौगिकों के क्वथनांक का घटता हुआ क्रम, ये जो क्रम है ना गाइस, घटता हुआ बढ़ता हुआ, ये तो सब में पूछा जाता है। अम्लीय सामर्थ्य का घटता क्रम बढ़ता क्रम, सारे सामर्थ्य का घटता क्रम बढ़ता क्रम, क्वथनांक का घटता क्रम बढ़ता क्रम, हिमांक का घटता, हर कोई क्वेश्चन बन, समझ रहे हो ना, ठीक है, समझ गए आप, इंटेलिजेंट हो। सो गाइज इसका राइट ऑप्शन क्या होगा, क्वथनांक का घटता क्रम आपको बताना है। सबसे हाईएस्ट होता है एच टू ओ का, उससे कम एच एफ का, उससे कम एन एच थ्री का, तो ये दिया हुआ है आपके ऑप्शन सेकंड में, तो राइट ऑप्शन आपका ऑप्शन सेकंड हो जाएगा जी। और हर मोड़ पे आपके साथ है हम, कमेंट कर दिया करो, सारे कमेंट हम चेक करते, ठीक है। जैसे टाइम मिलेगा आपका कमेंट का जवाब आपको अवश्य मिलेगा।
P O four three minus ion के पी ओ बंद के ऑक्सीजन परमाणु पर औपचारिक आवेश होता है plus one, minus one, zero point seven five या फिर पॉजिटिव का zero point seven five. So guys इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा आपका minus one. N O three minus ion में हाइड सॉरी नाइट्रोजन परमाणु पर इलेक्ट्रॉनों के बंद युग, जो युग्म यानी कि पेयर्स होते हैं ना, को एकांकी पेयर्स की संख्या क्रमशः है two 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 one one three four zero. Right, इसका ऑप्शन होगा फोर जीरो, ऑप्शन फोर। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित स्पीसीज में से किसकी ज्यामिति चतुष्फलकीय होती है? ये क्वेश्चन तो पूछा भी गया है पिछली बार, ठीक है। आकृति से क्वेश्चन बनता है और काफ़ी बार पूछा गया है, 2015 में भी पूछा गया है, 16 में भी पूछा गया है, 17 में भी पूछा गया है, ठीक है ना। हम तो पूरा एनालिसिस करते हैं हर ओल्ड क्वेश्चन पेपर का, सिलेबस का, ठीक है। कोई भी एग्जाम हो गया, चाहे वो आपका बीएस नर्सिंग का हो, पैरामेडिकल का हो, और ये क्वेश्चन बना था बीएस नर्सिंग में और पैरामेडिकल दोनों में। बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट करते हैं सर तैयारी कौन किसकी करे, कैसे करे। देखो बीएस नर्सिंग की तैयारी भी सेम होती है, पैरामेडिकल की भी सेम होती है, फार्मेसी की भी सेम होती है, सेम ही होती है, ठीक है। बस थोड़ा सा फर्क ये है कि बीएस नर्सिंग में बायोलॉजी ऐड हो जाती है, जबकि पैरामेडिकल और फार्मेसी में आपको फिजिक्स केमिस्ट्री पढ़नी है। बस हम जो फिजिक्स और केमिस्ट्री पढ़ा रहे हैं ना, बस वही आपको पढ़नी है अगर पैरामेडिकल की तैयारी आप कर रहे हो, बाकी सब क्राइटेरिया सेम है। तो ये जो सवाल है तीनों के लिए, नर्सिंग वालों के लिए भी, पैरामेडिकल वालों के लिए भी, फार्मेसी वालों के लिए भी, क्योंकि ये किसका है, केमिस्ट्री का है, और केमिस्ट्री तो तीनों में पूछी जाती है। निम्नलिखित स्पीसीज में किसकी ज्यामिति चतुष्फलकीय होती है? सो गाइज राइट ऑप्शन हो जाएगा V H four minus, first वाला। क्वेश्चन तो सारे इंपॉर्टेंट है, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर लो आप, तो सारा काम बढ़िया होगा आपका, यानी कि रोजाना मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपको मिलेंगे। निम्नलिखित संरचना में पाई आबंधों और सिग्मा आबंधों की संख्या क्रमशः है, बताइए।
Six nineteen, four twenty, five nineteen, five twenty. So guys इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा फाइव नाइनटीन। ठीक है, अगला क्वेश्चन। कितने बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन है, कितने नाइस क्वेश्चन है गाइज। निम्नलिखित में से किस अणु आयन में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं है, बताइए। ये क्वेश्चन भी बन गया पिछली बार। तो देखो ना, क्वेश्चन तो इलेवेंथ से भी आ रहे, ट्वेल्थ से भी आ रहे, तो आपका क्यों मन नहीं करता पढ़ने का? आप पढ़ो इलेवेंथ ट्वेल्थ दोनों ही तो पढ़नी और क्या है बस। और हम आपका हेल्प कर ही रहे, वरना हम बार तो क्या मतलब, हम तो बहुत मेडिकल की प्रैक्टिस कर रहे हैं। हम तो चाह रहे कि जैसे हम निकले उसी प्रकार कुछ स्टूडेंट पीछे वाले हमारे जो जूनियर है वो भी आए। हमारी तरफ से फुल सपोर्ट है गाइस, बिल्कुल भी आपको फिक्र नहीं करनी है। और बहुत सारे स्कोप है मेडिकल फील्ड में, चाहे वो आपका नर्सिंग का हो, पैरामेडिकल का हो या फिर फार्मेसी हो, तीनों में बढ़िया स्कोप है। कोई भी कर रहे हो अच्छा कर रहे हो आप, ठीक है, कोई बेरोजगार नहीं रहेगा, ये तो वादा है। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा थर्ड, ठीक है, इसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं है और टू टू माइनस में। निम्नलिखित में से किस अणु आयन में सभी आबंध समान नहीं है? निम्नलिखित में से किस अणु आयन में सभी आबंध समान नहीं है? चार ऑप्शन आपके सामने हाजिर है। सो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी टू एच फोर, यानी कि इस वाले में सभी आबंध समान नहीं है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस पदार्थ में हाइड्रोजन आबंध प्रबलतम होता है? H C L, H two O, H I, H two S. Right option हो जाएगा एच टू ओ। नेक्स्ट, यदि किसी तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, three D two, four S two है तो रासायनिक बंध बनाने में प्रयुक्त होने वाले इलेक्ट्रॉन क्या होंगे? सो गाइस इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा three D two, four S two. अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कोण एस पी टू संक्रमण से संबंधित है? 19 डिग्री, 120, 180 या फिर 109 डिग्री। कौन सा कोण एस पी टू संकरण से संबंधित है?
सो सिंपल आंसर हो जाएगा वन ट्वेंटी डिग्री, ठीक है। इस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं गाइज आपके एंट्रेंस एग्जाम में, चाहे आप bsc nursing का एंट्रेंस एग्जाम दो, पैरामेडिकल का दो, फार्मेसी का दो, लेवल सेम रहता है तीनों में, ठीक है ना, कोई डिफरेंस नहीं है, बेसिक डिफरेंस है बस लैंग्वेज का, ठीक है, क्योंकि पैरामेडिकल और फार्मेसी में इंग्लिश में, अ, पेपर होता है थोड़ा सा, बाकी नर्सिंग में तो हिंदी में होता है और इंग्लिश में भी होता है, दोनों आ जाती है। और आपके लिए व्यवस्था करी रखी है हमने फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी की, SCIENCE MKS और JK LOAN पे, लिंक नीचे दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में। अगला क्वेश्चन तेरह का आ गया होगा ना आपने, वन ट्वेंटी इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। तो यहाँ पर दिया हुआ है कि नीचे, अ, नीचे तीन तत्व ए, बी और सी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दिए गए, इन इलेक्ट्रॉनिक विन्यासों के आधार पर प्रश्न संख्या चौदह से सत्रह के उत्तर दीजिए। चौदह से सत्रह के उत्तर आपको देना है। ए बी सी के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दिए हुए और इन इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के आधार पर आपको चौदह से सत्रह के उत्तर आपको देने हैं, ठीक है। अस्थायी अवस्था में ए का सूत्र होगा, बताइए, ऊपर देख लेना, ये इसके बाद हम कर रहे हैं। ए का सूत्र फर्स्ट, ठीक है। नेक्स्ट, अस्थायी अवस्था में सी का सूत्र होगा सिंपल सी टू। बी और सी द्वारा बनने वाले यौगिक का अणुसूत्र होगा सिंपल बी सी थ्री। बी और सी के मध्य बनने वाला बंध क्या होगा? आयनिक सहसंयोजक, हाइड्रोजन या फिर उपसहसंयोजक। राइट, सहसंयोजक। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से एन टू के आणविक कक्षों की ऊर्जा का कौन सा क्रम सही है? सो सिंपल पहला वाला राइट ऑप्शन है। आणविक कक्षक सिद्धांत के दृष्टिकोण से निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? अगर ये चीज़ पता होगी ना तो आपको आ जाएगा कि बी ए टू का एक अस्थायी अणु नहीं है, एच ई टू अस्थायी नहीं है, परंतु एच ई टू प्लस अस्तित्व की अपेक्षा की जा सकती है। द्वितीय आवर्त के समनाभिकीय द्विपरमाणु अणुओं में एन टू की आणविक सामर्थ्य उच्चतम है, एन टू अणुओं के आणविक कक्षों की ऊर्जा क्रम, ठीक है, राइट ऑप्शन इसका फोर वाला हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही आबंध क्रम को प्रदर्शित करता है?
राइट सेकंड को। अगला क्वेश्चन, सबसे अधिक ऋण विद्युत तत्वों के बाह्यतम कोश का इलेक्ट्रॉन विन्यास कितना होता है गाइस? सबसे अधिक विद्युत ऋणी, simple two S two two P five, right, तो ये होता है, ठीक है। नीचे दिए गए इलेक्ट्रॉन विन्यास वाले तत्वों में किसकी आयनन एंथैल्पी उच्च होती है? चूज कर लिया हुआ, कर लिया, ठीक है। Neon three S two three P three, option second. तो कितने इंटरेस्टिंग थे आपके केमिस्ट्री के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। और सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर लो, रोजाना आपको मिलते रहेंगे। और रही बात फिजिक्स की, तो SCIENCE MKS CHANNEL हमने बताई दिया आपको फर्स्ट में, जिसका लिंक नीचे दिया हुआ है। और रही बायो की बात, तो जो इसके लिए JK loan job channel available है, ठीक है। अब चैप्टर से देख लेते हैं कि चैप्टर से क्या चीज़ आपको याद रखनी है। सो गाइज आपको चैप्टर में से जो याद रखना है वो रखना है फॉर्मल आवेश, ठीक है। उसका ये फॉर्मूला काम बहुत इंपॉर्टेंट है, इजी है, याद रख सकते हो आप फॉर्मल आवेश, राइट। चलते आगे, ज़्यादा लोड नहीं बताऊंगा, कुछ इंपॉर्टेंट ही आपको बता रहे हैं, ठीक है। उनके बाद आपको कुछ चयनित अणुओं के द्विध्रुव आघूर्ण, जैसे कि यहाँ पर दिया हुआ है कि उदाहरण दिया हुआ है और साथ में ये भी दिया हुआ है कि द्विध्रुव आघूर्ण और आकृति कैसी होती है, राइट। यहाँ पर दिया हुआ है H F, H C L, H B R, H I और सामने आकृति भी दी हुई है और द्विध्रुव आघूर्ण भी यहाँ पर दिया हुआ है। ये बेसिकली आपसे पूछ लिया जाता है एंट्रेंस एग्जाम में, राइट। सो आपको आकृति याद रखनी है और उदाहरण याद रखने है, जैसे कि एच टू ओ का कैसा होता है, ठीक है, एच टू एस का कैसा होता है, सी ओ टू का कैसा होता है, रैखिक होता है। और यहाँ पर एन एच थ्री का आकार कैसा होता है, कैसा होता है, त्रिसमताक्ष पिरामिडिन, ठीक है। और सी एच फोर का चतुष्फलकीय। तो ये बेसिक इंपॉर्टेंट है, ये संरचना आपसे अक्सर पूछ ली जाती है। सो आपको रिकमेंड किया जाता है कि इस टेबल को याद किया जाए। अपने लिए नहीं कर सके तो अपने पेरेंट्स के लिए तो याद कर सकते हो, क्योंकि नाम तो उनका ही रोशन होगा कि आ, उसके लड़के का सिलेक्शन हुआ है, ठीक है। तो पेरेंट्स का नाम होता है आपसे ज़्यादा, उनके खातिर याद कर लो, ईजी है याद करना, राइट। चलते आगे एक और। सो गाइज आपको एक और इम्पोर्टेंट चैप्टर यहाँ पर, सॉरी टेबल यहाँ पर मिल जाते हैं, इलेक्ट्रॉन युग्मों की संख्या और आणविक ज्यामिति और उदाहरण। जैसे कि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन युग्मों की टू दी हुई है और यहाँ पर B E C L two और H G C L two का आकार कैसा होता है, रेखीय होता है। वी एफ थ्री का आकार कैसा होता है, त्रिकोणीय समतलीय होता है। और इसके बाद अगर हम बात करें चतुष्फलकीय तो C H four, N H four, P C L five की बात करें तो यहाँ पर त्रिकोणीय द्विपिरामिड। Very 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 table important है गाइस, जितना भी वेरी वेरी लगा इसको लगा दो, इतने इंपॉर्टेंट है।
सी यहाँ पर एस एफ सिक्स दिया हुआ है तो उसकी अष्टफलकीय। So guys please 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 अपने पेरेंट्स के खातिर उनकी थोड़ा सा लाज रखने ला, मतलब अच्छा खासा स्कोर कर लेना, इस टेबल को याद रख लेना, ठीक है, रख लोगे, इंटेलिजेंट स्टूडेंट हो। टेबल ही तो है और क्या है, और ज़्यादा याद थोड़ी करना है, बस इतनी सी टेबल है, ठीक है, कर लोगे। कोई दिक्कत हो तो बता सकते हो टेबल को लेकर, पर याद तो करनी है गाइज आपको। रिकमेंड किया जाता है आपको ये टेबल कि जैसे कि चतुष्फलकीय किस किस का आकार होता है, है ना, रे के कौन कौन से यौगिक का होता है, कर लोगे ना, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नो दिक्कत। चलिए आगे, यहाँ पर भी आपको फिर मिल जाएंगे, यहाँ पर एस ओ टू मिल जाएगा आपको, है ना, एन एच थ्री मिल जाएगा, एच टू ओ की यहाँ पर देख सकते हो मुड़ी हुई, सी I F three की टी आकार की, वर्क पिरामिड मोस्ट इंपॉर्टेंट है सारी टेबलें जि, जितनी भी मैंने आपको दिखाई ना सारी, और क्वेश्चन पता है बन चुके काफ़ी बार, ठीक है। तो ये टेबल प्लीज़ याद कर लेना, आकृतियों से क्वेश्चन आता ही है। पूछ लिया जा सकता है कि आपके जो बी आर एफ फाइव है इसकी आकृति कैसी होती है, बी आर एफ फाइव वर्ग पिरामिड होती है। अगर ये टेबल पता है तो आपको आ गया होगा वर्ग पिरामिड, ठीक है। तो ये टेबल आपको याद करनी है। नेक्स्ट, उसके बाद आ गया आपका संकरण, जिसके मैंने आपको मोस्ट रिकमेंड किया था कि संकरण तो याद करना है आपको। कोई दिक्कत है क्या एस पी टू से, एस पी संकरण से? कोई दिक्कत नहीं होगी, आपने अच्छे से पढ़ लिया होगा। एस पी थ्री संकरण, संकरण पढ़ना ही है आपको, टेबल और संकरण, ठीक है। चलते आगे, ये टेबल देख लो, जैसे कि त्रिकोणीय यानी कि एस पी थ्री डी उदाहरण आपके सामने दिया हुआ है, P C L five, P F five, ठीक है। चलते आगे को, संकरण से तो क्वेश्चन बनता है, बनता है, राइट, और आकृतियों से बनता है। और गाइज इन सब के बाद आपको ये सारांश याद करना है, ठीक है, चैप्टर का सारांश, और ये आपका चैप्टर कंप्लीट। तो आपने देखा कि संकरण से क्वेश्चन बनते हैं, संरचना यानी कि किसकी आकृति कैसी होती है दिखने में, राइट, तो उनका सा आपसे पूछा जा सकता है।
I N L भी पूछी जा सकती है आपसे। तो बेसिक सिद्धांत है, दो चार क्वेश्चन ऐसे करोगे ना, थोड़ी सी देर में आपका काम बन जाएगा। सिस्टम वाइज चलोगे तो सब कुछ अच्छा होगा। अब रही दो चैनलों की बात, SCIENCE MKS CHANNEL जहाँ पर आपको फिजिक्स की तैयारी मिलेगी रोजाना, और JK LOAN JOB CHANNEL जहाँ पर आपको प्रैक्टिस क्वेश्चन और बायोलॉजी की तैयारी मिलेगी। दोनों को जाके फॉलो कर लो, अगर नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो जाओ, देर किस बात की, अच्छे काम में देर नहीं किया करते। ओके, तो जाइए नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है दोनों चैनलों का, जाके फॉलो कर लीजिए ताकि आपकी फिजिक्स और बायोलॉजी की तैयारी अच्छी खासी हो सके।